नमस्कार स्टूड़ेंट्स आयम वर्षा गुपता टूड़े वी आर स्टाटिंग आर चैप्टर नमर टू ग्लोब लाटिटूट्स एंड लॉंगिटूट्स पीटे कल के वीडियो में कुछ डिस्ट्रबेंट्स आ रहा था वॉइस के अंदर इसलिए आज मैं इसी के अंदर हम अर्थ के बारे में जो इससे पहले हमने पढ़ा था कि अर्थ हमारा एक जो प्लानेट है वह कैसे संसे उसका कनेक्ट है और थर्ड ये मोस् टंबर का प्लानेट है और आज इस वीडियो में हम अर्थ के बारे में पढ़ेंगे तो अर्थ को बारे में पूरा तो उसको easily समझने के लिए एक चोटा सा मॉडल हमने लिया है globe तो आज इस chapter के अंदर हम globe के बारे में ही बहुत सारी चीज़े interesting topics इसके अंदर हम पढ़ेंगे from the previous chapter we have already gathered knowledge about the shape of the earth इससे पहले बाले chapter में हमने earth की जो shape थी कि इसकी जोएट शेप होती है उसके बारे में हमने knowledge ली थी the true shape of the earth is termed as geoid है जोएट बोलते है which means earth shaped is earth shaped यह जो shaped क्या है earth की shape कैसी है यह आपको important learn करना रहेगा कि earth की shape कैसी जोएट शेप है इसकी है और इट बॉल्स at the equator but is slightly flattened at the poles यह जो निया यह क्या होती है कि इसकी थोड़ा जो पॉल्स होते ना इसके north pole और south pole आप जानते होंगे देखिए मैं आपको इसके अंदर डाइग्राम के अंदर बताती हूं यह अपना डाइग्राम है यह जो आपका globe है इस globe के अंदर यह इसका north pole है इसान ना यहां से north pole और south pole से ठोड़ी सी इसकी जो शेप और वह कैसी है कि अब अपन वापस चैप्टर की तरफ आते हैं यह इस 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 लाइटली फ्लाटन अट पोल्स दा डायमेटर ऑफ द एर्थ राउंड द एक्वेटर इस 12756 जो भी मैंने आपको एक्वेटर बताया था वहां से यह कितना इसका डिस्टेंस है 12756 किलोमेटर वाइल पोलर डायमेटर इस जो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ जो इसका डायमेटर आता है वो आता है 12712 किलोमेटर बेस्ट प्रूफ रिगार्डिंग द शेप अफ द एर्थ कम्स फ्रों एरियल फोटोग्राफ तेकन सम्सेटलाइट इसके जो सेटलाइट के थू बहुत अच्छे फोटोग्राफ इसके जो अर्थ की शेप को क्लियर हमें बताते हैं आगे देखें तू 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 शेप अफ द एर्थ वेरियस फीचर अच्रेक्रिस्टिक्स इन आज जोग्राफी लबरेटरी और ग्लास्रूम पी अफ दिवाइज अग्लोग्राफ अटू ट्रू थी दिमेंशनल बॉडल अफ द एर्थ अफ एनी स्पेरिकल सेलेस्टल body is called a globe जो हम स्पेरिकल शेप में सेलेस्टल बॉडब जो है हमारी इर्थ इसका थी डामेंशनल मॉडल जो है वह क्या कहलाता है तो वॉटिस ग्लोग तो अगर ग्लोग की identification आपके आजाती है तो आप लिखेंगे a true three dimensional model of the earth or any spherical celestial body is called globe यह फिर आप से पूछा जाता है कि earth की shape कैसी होती है sorry globe की shape तो यह कैसा होता three dimensional model होता है ओके यह जो word है the globe the word globe comes from the Latin word globus means is fair इसका mean मतलब क्या होता है is fair तो इस global से बना है is fair globe when you look at a globe in the classroom museum you will notice that it is usually mountain mounted at a angle तो यह जो हमने globe देखा है अपने classroom के अंदर आपने देखा होगा अभी हमारी जब offline class होगी यह मैंने भी picture आपको दिखाएए यह भी कैसा है थोड़ा सा अपने angle से जुका हुआ है the angle of the mountain represents the axis of an angle of the planet in the relation of the sun मला यह जो जुका हुआ है ना यह क्या कहलाता है एक तो axis को represent करता है और दूसरा कि जो planet है हमारा वो sun की तरफ कि एंगल से जुका हुआ है उसको यह बताता है कि उसके sun के साथ हमारा angle actual में कैसा है the axis of the real earth is an imaginary line अब जो axis है यह कोई सही में लाइन नहीं है कि earth के बीच में से कोई एक line जा रही है north pole से south pole पे कोई एक line कीची हूँ यह नहीं यह कि वाल एक imaginary line है जो कि north pole से south pole की तरफ आती है और जिसके इसी चारों तरफ जो है ना हमारी जो अर्थ है वो rotate होती है we can spin the globe because of this mountain to represent the spinning of the earth on its axis हम जैसे globe को अपने यह जो आपने अभी globe देखा था यह देखी globe इस globe को हम अगर यह तरह से घुमाते हैं तो यह चारों तरफ अपना राउंड करता है इसी तरह से यह किस पर राउंड कर रहा है यह जो एक्सेस है north pole से south pole की तरफ इसी करण से राउंड करता है और इसी लिए जो हमारी जो अर्थ है वो भी इसी तरह से राउंड spin करती है ना this makes it easy to visualize day and night इसी कारण से हम day और night को बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं ग्लोब के थूप एंड चेंजिंग seasons और हमारे seasons change हो रहे है ना summer के बाद फिर हमारा यह spring आ जाता है और फिर उसके बाद winter आता है तो यह सारे जो seasons हमारे change होते हैं उसको भी हम इससे बहुत आसान से समझ सकते हैं axis of the earth is tilted at an angle of 23 and half degree to the vertical plane plane service से यह अगर हम इसको देखें तो यह कितना डिगरी थोड़ी जुकी हुई है tilt हो रही है यह थोड़ी tilt कितना tilt हो रही है यानि यह जुकी हुए यह अब आपने जिये ग्लोब देखा है यह देखें ग्लोब है कि इस ट्रेट फॉर्म में नहीं है यह थोड़ा सा क्या हो रहा है इस तरह से इस तरफ जुका हुआ है यानि 23 and half degrees से जुका हुआ है अगी question which comes to our mind whenever we go somewhere whenever we go somewhere is where am I हमें लगता है न हम कहां पर है throughout human experience this question has from prompt man to find out some means to find this out the ancient Greek geographer Ptolemy created a grid system of the world in his book geography for locating places on earth in this middle in the middle ages the present latitude and longitude system was developed and implemented for this purpose अब आप यहीं पर जैसे देखे यह आपका globe है इस globe है अगर आप यहां पर खड़े हो यहां खड़े हो तो आपको यह दिमाग में आएगा मैं कहां खड़ा हूं मला पूरी आर्थ के अंदर में किस पार्ट में खड़ा हूं तो इस चीज को समझने के लिए तो यह बनाए गए हैं क्या बनाए गए हैं और यह जो longitude और latitude क्या होते हैं इस पर हम discuss करेंगे previous अपने वीडियो के अंदर आज की वीडियो में students इतना ही thank you and have a nice day और जो भी आपके इसमें underline मैंने lines करी हैं इन सबको आप अपनी notes copy के अंदर note down जरूर कर लें क्योंकि यह exam के point of view से short question के point of view से very important lines है okay thank you and have a nice day